नमस्कार में देक्षा सिंग और बोल्लिसकाई में आपका स्वागत है मौनियम आवस्या के दिन को बहुत महतुपूर और शुब दिन माया जाता है मानेता है कि इस दिन पवित्र नदियों में सनान करने से पापों से मुक्ति मिल जाती है ये भी कहा जाता है कि मौनियमावस्या पर मौन रहकर तता शुद्ध आच्रण करके इस नान करने से शीगर फल मिलता है लेकिन इस दिन कुछ चीजों को लेकर सावधानी बरतनी चाहिए हम आपको ऐसे कारे बता रहे हैं जिनें मौनियमावस्या के दिन करने से बचना चाहिए शास्तों के नुसार मौनियमावस्या के दिन बुरी आत्माय सक्री हो जाती है और व्यक्ति को नुकसान पहुचा सकती है इसलिए किसी भी व्यक्ति को इस दिन कब्रिस्तान या शम्शान घाट के आसपास से गुजरने से बचना चाहिए मौनियो मावस्या के दिन सुबह जल्दी उठना चाहिए इसनान और पूजा से पहले इस दिन कुछ भी नहीं खाना चाहिए गरुन पुरान में बताया गया है कि मौनियो मावस्या के दिन संबंध बनाने की वज़े से जन्मे बच्चों को जीवन भर सुख नहीं मिलता है इसलिए किसी भी महिला और पूरुष को इस दिन संबंध बनाने से बचना चाहिए इस दिन अपने घर और आस पास शांती बनाए रखने की कोशिश करें किसी भी तरह की कलेश लड़ाई जगडे का हिस्सा बनने से बचें दिक आप मान ना करें मौनियों मावस्या के दिन इस नान का खास महतु होता है इस दिन इस नान के पानी में गंगा जल मिला कर इस नान करें लेकिन इस नान से पहले मौन रहने की कोशिश करें इस वीडियो में फिलाल इतना ही इसी तरह के अने जानकारियों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ